So hello and welcome back मेरे देश के प्यारे प्यारे भविष्यों। आज पता करेंगे कि रसोड़े में कौन था, कौन था रसोड़े में, कौन था, तुम थी, तुम थी, मतलब वायरल हो रखा है यार। इतना सा एक मतलब नॉर्मल सी चीज़ है यार। एपिसोड पहले ये ऐसे सीरियल्स आते थे और लोग इसमें इतना टाइम स्पेंड करते थे, आज उसका मजाक बनाया जा रहा है। मतलब it's too much funny, right. वैसे आपको तो पता है ना कि रसोड़े में कौन था, नहीं पता? मैं जानता हूं लेकिन मैं बताऊंगा नहीं, तो वो डिस्कस नहीं करने वाले हैं भाई। हमारा फिजिक्स का वीडियो है, फिजिक्स डिस्कस करने वाले हैं और टॉपिक है chapter in fact current electricity. और इस चैप्टर में आज जो टॉपिक डिस्कस होने वाला है वो है रेजिस्टिविटी। अब बोलोगे रेजिस्टिविटी के बारे में हम पढ़ चुके हैं, बिल्कुल पढ़ चुके हैं, लेकिन आज उसको और डिटेल में समझेंगे। टेम्परेचर के साथ उसमें वेरिएशन किस तरह से आता है वो डिस्कस करेंगे, और वो वेरिएशन भी कंडक्टर्स में किस तरह से वेरिएशन आता है, नॉन आ, मतलब इंसुलेटर्स में किस तरह से वेरिएशन आता है, सेमीकंडक्टर्स में, ये सारी चीजें अपन डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ ग्राफ भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अपनी नोटबुक्स और पेन्स लेकर बैठ जाओ और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो रेजिस्टिविटी की बात करें बच्चों, अलग अलग मटेरियल के लिए रेजिस्टिविटी की बात करें, ठीक है। क्या पढ़ने वाले हैं भाई अपन? रेजिस्टिविटी पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो एक चीज पता की गई है, मतलब कैलकुलेशंस वगैरह किए गए, रिसर्च काफी हुई है कि जो मेटल्स होते हैं, रेजिस्टिविटी ऑफ मेटल्स जो होते हैं, ठीक है, वो उनकी जो रेंज होती है कितनी होती है, ten raise to power minus six, यानी कि ten raise to power minus eight ohm metre से लेकर ten raise to power minus six ohm metre तक की रेंज में आते हैं। इनकी रेजिस्टिविटी इस रेंज में आती है। ओम मीटर यूनिट होती है रेजिस्टिविटी की, पता है ना। अच्छा ये भी बता दो, रेजिस्टिविटी को ना अपन स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी कहते हैं, ठीक है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी कहा जाता है इसे, ठीक है। अच्छा, तो ten to power minus eight पहले लिखा भाई, ten to power minus eight छोटा होता है, फिर ten to power minus six आएगा ना। तो इस रेंज में आपकी मेटल्स की रेजिस्टिविटी आती है, राइट। और नॉर्मली जो नॉन मेटल्स होते हैं, यानी कि जो इंसुलेटर्स होते हैं, इनकी जो रेजिस्टिविटी होती है वो ten raise to power fourteen fifteen, मतलब टेन रेज टू पावर ट्वेल्व तक, टेन रेज टू पावर टेन, इन सब रेंजेस में भी आती है। मतलब उसको अपन कह सकते हैं कि अप्रोक्सीमेटली जो है, approximately ten raise to power eighteen times of ten raise to power eighteen times of resistivity of metals. समझ रहे हो? मतलब नॉन मेटल्स यानी इंसुलेटर्स की जो रेजिस्टिविटी हो वो मेटल्स की रेजिस्टिविटी कंपैरिजन में ten raise to power eighteen times ज्यादा होती है। समझ में आ रहा है? यानी कि काफी ज्यादा रेजिस्टिविटी होती है नॉन मेटल्स यानी कि इंसुलेटर्स की, इसलिए तो करंट को फ्लो ही नहीं होने देते, है ना। अब देखो ये ten raise to power minus six minus eight के रेंज में है, कहां ये ten raise to power fourteen, ten raise to power twelve इस रेंज में पहुंच जाता है। Ten raise to power eighteen times ज्यादा है इनसे इसका रेजिस्टेंस, ठीक है, इसलिए ये कभी भी करंट वगैरह अपने थ्रू पास होने नहीं देते। फाइन, तो ये तो नॉर्मली मटेरियल्स की बात हो गई, ठीक है। अब ना अगर बात की जाए इन तरह के जो ये रेजिस्टिविटी हम पढ़ना क्यों चाहते हैं, हम क्यों रेजिस्टिविटी पढ़ें, क्योंकि रेजिस्टिविटी से हमको आइडिया आएगा कि हमको अगर कोई रजिस्टर बनाना है तो वो उसके लिए कौन सा मटेरियल चूज करेंगे। हमने पढ़ा था रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है R equals to rho L by A, right. तो रेजिस्टेंस अल्टीमेटली रेजिस्टिविटी पर डिपेंड करता है, बिल्कुल करता है, और रेजिस्टिविटी जो होती है वो मटेरियल पर डिपेंड करती है, ठीक है। तो अगर आपको डायमेंशन का प्रॉब्लम है, ठीक है, आपको बोला गया कि इसी पर्टिकुलर डायमेंशन का रेजिस्टेंस बनाना है, मतलब लेंथ और एरिया कम होना चाहिए, तो आप ऐसा मटेरियल चुनोगे जिसकी रेजिस्टिविटी ज़्यादा है। और अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बड़े साइज का रजिस्टर बना सकते हो। आपको बोला कि आप बड़ा भी रजिस्टर बनाओगे चलेगा भैया, हमको थोड़ा पैसा बचाना है, ठीक है, तुम बड़ा साइज का बनाओ चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उस केस में आप कम रेजिस्टिविटी वाला मटेरियल यूज कर सकते हो, समझ में आया, लेंथ और एरिया बढ़ा के रख सकते हो। लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि डायमेंशन कम होना चाहिए, साइज छोटा होना चाहिए, तो उस केस में आपको रेजिस्टिविटी ज़्यादा चुननी पड़ेगी, राइट। तो इस तरह से मटेरियल चूज करने के लिए हमको रेजिस्टिविटी जानना जरूरी होता है, ठीक है, कि हम कौन सा मटेरियल चूज करेंगे, तो किस मटेरियल की क्या रेजिस्टिविटी है उस हिसाब से हम उसको यूज करके रजिस्टर बनाते हैं, ठीक है। बेसिकली रजिस्टर्स हम जो होता है ना, हम जितने रजिस्टर्स देख रहे हैं बेसिकली दो टाइप के होते हैं, ठीक है, दो टाइप के, ठीक है। एक तो होता है अपना wire wound resistors, wire wound resistors, और दूसरे हमारे होते हैं जो ज्यादातर यूज होते हैं वो होते हैं कार्बन रजिस्टर्स। क्या होते हैं ये? कार्बन रजिस्टर्स, ठीक है। वायर वाउंड रजिस्टर्स में क्या होता है, नॉर्मली एलॉयज यूज होते हैं, एलॉयज आर यूज्ड, ठीक है। कौन से एलॉयज? एग्जाम्पल के तौर पर कॉन्स्टेंटिन, मैंगनीन, ठीक है, इस तरह के एलॉयज वगैरह यूज होते हैं एटसेट्रा। और यहां तो कार्बन यूज होता है, ठीक है, यहां पर यूज होता है क्या, कार्बन, नाम ही कार्बन रजिस्टर्स है, ठीक है। ये नॉर्मली हायर वैल्यूज के लिए यूज होते हैं, higher values and small dimension. इसका फायदा ये है, अगर आपको पूछा जाए कि what is the benefit of carbon resistors, तो अपन क्या कह सकते हैं कि अपन कार्बन रजिस्टर कैसे बना सकते हैं जिनकी वैल्यू हाई हो और साथ ही साथ साइज छोटा भी हो। अपन वायर वाउंड रजिस्टर से अगर बड़ा रजिस्टर बनाना जाए, ठीक है, मतलब वायर वाउंड रजिस्टर बनाने जाए, थोड़ा स्लिप ऑफ टंग हो गया, वायर वाउंड रजिस्टर अगर आप बनाना चाहते हो जिसकी वैल्यू ज्यादा हो, रेजिस्टेंस जिसका ज्यादा हो, तो उस केस में इनकी साइज काफी बड़ी हो जाती है। कैसे बनते हैं पता है? वायर लपेट के बनाए जाते हैं, ठीक है। एलॉयज वगैरह के जो वायर्स होते हैं, एलॉय से पहले वायर बनाया जाता है और उस वायर को ऐसे लपेट के, एक किसी रॉड के ऊपर ऐसे लपेट लपेट के लपेट लपेट के पूरा लंबा रास्ता कर दिया जाता है। लेंथ बढ़ जाएगा तो रेजिस्टेंस बढ़ जाता है ना, तो इसलिए बहुत लंबा वायर लपेट के बनाया जाता है छोटा करने के लिए, ठीक है। अरे मतलब एक बहुत ही लंबा वायर है, आप इसको ऐसे लपेट दोगे तो छोटा कर सकते हो ना, है ना। तो क्या है कि अगर रेजिस्टेंस बड़ा करना है आपको, ज़्यादा रखना है, तो वायर बहुत लंबा होना चाहिए, ठीक है। तो उसको आप लपेट के अरेंज करोगे, इसलिए वायर वाउंड कहा जाता है, वायर को लपेट के बनाया गया है, बराबर है, समझ में आ रही है बात। अच्छा, प्लस कि लपेटा क्यों जाता है, ताकि कम, अ, साइज में अपन उसको सिमट के रख सकें, ठीक है। लेकिन अगर और बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस है तो बहुत ज़्यादा लंबा बनेगा, तो लपेटोगे आप तो ज़्यादा दूर तक लपटाएगा, है ना। अरे मतलब इतना लंबा वायर था तो आपने इतने में लपेट लिया, लेकिन अगर उससे ज़्यादा लंबा वायर है तो वो लपेटा हुआ ज़्यादा दूर तक जाएगा ना, समझ में आ रहा है। तो डायमेंशन बढ़ जाता है अगर ज़्यादा रेजिस्टेंस आपको चाहिए तो। लेकिन कार्बन के केसेस में क्या होता है ना, कार्बन रेजिस्टेंस केस में कि बड़े-बड़े वैल्यू का रजिस्टर भी आप छोटे डायमेंशन से बना सकते हो। क्लियर है? फाइन। तो रजिस्टर्स के टाइप्स पता चल गया, वायर वन रजिस्टर्स और कार्बन रजिस्टर्स। क्लियर है? अच्छा, ये तो बड़ा यार सिंपल सिंपल पूरा थियरी ही है इसमें अभी तो फिलहाल। तो कुछ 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 अच्छा, जो मैंने आपको मेटल्स और नॉन मेटल्स के बता दिए, न-, जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो इन दोनों के बीच के रेंज में आते हैं, ठीक है, ओके। अब अपन बात करें रेजिस्टिविटी का temperature dependence, temperature dependence of resistivity, जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अच्छा, इसके पहले एक चीज़ और, तू मत गिर भाई, देखो एक चीज़ और कि जो कार्बन रजिस्टर्स मैंने आपको बताए, ये थोड़ा बताना रह गया था एक्चुअली, ये एक वीडियो में आगे कवर होने ही वाला है, लेकिन फिर भी सोचा कि चलो थोड़ा सा बता दूं कि जो कार्बन रजिस्टर्स मैंने आपको बताया कि इनका, अ, रेजिस्टेंस का वैल्यू तो ज़्यादा होता है, और ज़्यादा रेजिस्टेंस होने के बावजूद उनकी साइज छोटी होती है। तो इनकी जब साइज छोटी होती है ना तो उस पर काफ़ी डिटेल्स भरने से ना प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो उस हिसाब से क्या किया जाता है पता है, इनके ऊपर कलर कोडिंग कर दी, कलर बैंड लगा दिए जाते हैं, ठीक है। इनकी कलर कोडिंग की जाती है, रजिस्टर्स होता है उसके ऊपर कुछ कलर के बैंड्स बना दिए जाते हैं, जैसे पट्टियां लगी रहती है कलर की। इसको देखकर आप इसका रेजिस्टेंस पता कर सकते हो। इस पर लिखा हुआ नहीं आएगा कि ये हंड्रेड थाउजेंड मतलब हंड्रेड के का रेजिस्टेंस है कि वन के का रेजिस्टेंस है, यानी कि हज़ार ओम का रेजिस्टेंस है कि टू हंड्रेड, अ, मतलब टू थाउजेंड ओम्स का रेजिस्टेंस है, कितना ओम का रेजिस्टेंस है ये उस पर लिखा नहीं रहता है। उस पर खाली ऐसी कलर की पट्टियां बनी रहती हैं और उन पट्टियों के थ्रू आपको डिटरमाइन करना पड़ता है कि ये कितने वैल्यू का रजिस्टर है, ठीक है। तो ये चीज़ हम समझेंगे, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, न्यूमेरिकल्स आते हैं एग्जाम में, छोटे-छोटे क्वेश्चन आएंगे, तो वहां आपको कैसे फाइंड करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन अलग वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में नहीं, ठीक है। तो इस वीडियो में फिलहाल टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी की बात करें अपन, तो टेम्परेचर डिपेंडेंस से पता चलता है कि क्या रेजिस्टिविटी पर टेम्परेचर का क्या असर आएगा, राइट। आधे चने उबले हुए थे, उसको उतार दिया था राशि बहन ने, है ना, और फिर खाली कुकर, अ, क्या बोलते हैं उसके, गैस पे चढ़ा दिया था। ओके, तो टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी की बात की जाए तो एक तो फॉर्मूला है, क्या है वो formula? Rho equals to rho zero one plus alpha T minus T zero. अब ये जाना पहचाना सा फॉर्मूला है, हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था, L equals to L zero one plus alpha T minus T zero, याद हो तो।
उसमें अपन ने लेंथ की बात की थी, कितना इलोंगेशन क्रिएट होता है अगर किसी मटेरियल को आप हीट करते हो, ठीक है। पहले उसका टेम्परेचर टी जीरो था, वहाँ से हीट करके अगर आप उसको टी टेम्परेचर तक ले गए, ठीक है, अल्फा उसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट है, ठीक है, तो उस केस में नया लेंथ कैसे मिलेगा वो इस फॉर्मूले से अपन निकालते थे, याद है। तो वैसा ही रजिस्टिविटी के लिए भी है। रजिस्टिविटी के लिए भी क्या है कि देखो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर कुछ रेजिस्टेंस था, उसका आपने बोल दिया, सॉरी, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर कुछ रेजिस्टेंस था, ठीक है, या रेजिस्टिविटी थी, अभी तो रेजिस्टिविटी के फॉर्म में लिख रहे हैं ना अपन, रेजिस्टिविटी के हिसाब से समझते हैं। टी जीरो एक टेम्परेचर है, सपोज टी जीरो है मेरा 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, और आप इस मटेरियल को हीट करके इसका टेम्परेचर ले गए हो 60 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है, तो टी हो गया आपका 60, टी जीरो हो गया आपका 25, जहाँ से हीट करते करते जहाँ तक ले गए हो, ठीक है, तो जहाँ से ले गए हो वो टी जीरो और जहाँ तक ले गए हो वो टी, फाइन। फिर ये रो जीरो क्या होता है, रजिस्टिविटी, उस मटेरियल की रजिस्टिविटी एट टी जीरो, मतलब 25 डिग्री सेल्सियस पर उसकी रजिस्टिविटी कितनी थी, और रो क्या है, रजिस्टिविटी एट टी, मतलब इस टेम्परेचर पर इसकी रजिस्टिविटी कितनी है। मतलब ये है कि इसमें से आपको वैसे क्वेश्चंस आएँगे, कैसे क्वेश्चंस आएँगे कि आपको बोल दिया जाएगा कि एक मटेरियल है उसकी रजिस्टिविटी है 30 डिग्री सेल्सियस पर समथिंग, ठीक है, अब बताओ 60 डिग्री सेल्सियस पर इसकी रजिस्टिविटी कितनी होगी, तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है, फाइन। और भी तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, मतलब इसमें वेरिएशन करके इधर उधर घुमा घुमा के पूछेंगे, तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। अच्छा, तो ये पता चल गया रजिस्ट, रो क्या है, resistivity, resistivity at final temperature ऐसा बोल दो, ये क्या है resistivity, resistivity at initial temperature, T क्या है फाइनल टेम्परेचर जहाँ तक आप ले गए हो, और टी जीरो क्या है इनिशियल टेम्परेचर। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज जो है ये वो है ये अल्फा, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं टेम्परेचर कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी, ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी। अच्छा, तो ये जो अल्फा है, ठीक है, ये अल्फा पे बहुत कुछ डिपेंड करता है, ठीक है। ये क्या बताता है पता है, अल्फा क्या बताएगा आपको, यहाँ लिख लो अपने नोट्स में बराबर लिखना, it tells us that by how much resistivity changes by, sorry, due to unit change in temperature.
मतलब अगर आपने एक डिग्री सेल्सियस चेंज लाया टेम्परेचर में, 20 से 21 डिग्री पर पहुँचे, एक डिग्री का चेंज लाया आपने, तो रेजिस्टिविटी में कितना चेंज आएगा, ठीक है। 25 पे से 26 ले गए तो रेजिस्टिविटी में कितना चेंज आएगा। मतलब अगर एक डिग्री सेल्सियस या, या फिर एक डिग्री केल्विन, ठीक है, इसका दोनों में आता है, अ, केल्विन के टर्म्स में भी आता है, डिग्री सेल्सियस के टर्म्स में भी आता है, तो जितना भी, ठीक है, अगर वन केल्विन चेंज किया आपने टेम्परेचर में तो रेजिस्टिविटी में कितना चेंज आएगा, या वन डिग्री सेल्सियस चेंज किया टेम्परेचर में तो रेजिस्टिविटी में कितना चेंज आएगा, ठीक है। तो यूनिट वैल्यू, टेम्परेचर का अगर यूनिट वैल्यू चेंज करो तो रेजिस्टिविटी में कितना चेंज आता है वो बताता है आपको कौन, अल्फा। क्लियर है, फाइन। तो it tells us that by how much resistivity changes due to unit change in temperature, ठीक है। या अगर यहाँ पर बाय how much क्या समझ में नहीं आता, by how much amount resistivity changes due to unit change in temperature, ठीक है। It's unit, it's unit, unit क्या होगा उसका, इज, uh, पर केल्विन या फिर पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। पर केल्विन में भी हो सकता है, पर डिग्री सेल्सियस में भी हो सकता है, ठीक है। Kelvin S to minus one, degree Celsius S to minus one, right. तो आपको ऐसे यूनिट दी जाएगी इसकी। कई बार हो सकता है इसकी यूनिट पूछ लें एग्जाम में, तो वो ध्यान रखना है आपको, ठीक है। पर डिग्री सेल्सियस या फिर पर केल्विन, ठीक है, दोनों यूनिट हो सकती है इसकी। ओके, तो ये हो गया अपना अल्फा का बात। अच्छा ओके, यहां पर alpha it is positive for metals, metals के लिए पॉजिटिव होता है, and it is negative for semiconductors and insulators, ठीक है। इसकी वैल्यू पॉजिटिव में होती है, मेटल्स के लिए इसकी वैल्यू पॉजिटिव में होती है। पॉजिटिव होने का मतलब क्या, देखो यहां पर, और ये इनिशियल था, इनिशियल वैल्यू रेजिस्टिविटी का वन प्लस अल्फा, अगर ये पॉजिटिव है, ये अगर पॉजिटिव है तो ये ओवरऑल नया आंसर आपको बढ़ के मिलेगा। अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाया है तो नया आंसर बढ़ के मिलेगा, टेम्परेचर घटाया है तो नया आंसर कम होके मिलेगा, ठीक है। ये पॉजिटिव रहने का मतलब। अगर ये नेगेटिव आ गया, अगर ये नेगेटिव हो गया यहां पर, इसका मतलब क्या हुआ पता है कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रेजिस्टिविटी कम मिलेगी, और अगर टेम्परेचर कम करोगे तो रेजिस्टिविटी बढ़ेगी। नहीं समझ में आया? समझाऊँगा जब अपन इसका एक्चुअली में टेम्परेचर के हिसाब से रिलेशन समझ लेंगे ना, वहां आपको फिर से एक बार समझा दूँगा। फाइन। तो ये फिलहाल के लिए फॉर्मूला डाइजेस्ट करो कि ये फॉर्मूला है और ये अल्फा क्या क्या है। अल्फा क्या होता है? टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी कहलाता है। क्या बताता है? ये बताता है। यूनिट क्या है और पॉजिटिव किसके लिए होता है, नेगेटिव किसके लिए होता है। फाइन, इतना लिखा आपने, ओके। अब इसको ना, इस फॉर्मूले को अपन थोड़ा सा मॉडिफाई करके और लिख सकते हैं। खाली रेजिस्टिविटी के टर्म्स में आपको नहीं पूछा जाएगा, हो सकता है आपको रेजिस्टेंस के लिए पूछा चला जाए। कैसे रेजिस्टेंस के लिए पूछा जा सकता है? देखो अपन को पता है आर होता है रो एल बाई ए, यही होता है ना। फाइन, तो यहां से रो कैसे मिलेगा आपको? आर ए अपॉन एल, यही मिलेगा। अच्छा, अब बात करें रो जीरो की, तो मैं उसके लिए क्या लिख सकता हूं? R zero A by L.
अपन ने माना मतलब कोई खास चेंज नहीं आया एरिया और लेंथ में, ठीक है। टेम्परेचर चेंज करने से मान लो कोई खास चेंज नहीं आया है एरिया और लेंथ में, ठीक है। तो जीरो मतलब, आ, इनिशियली जब रेजिस्टिविटी रो जीरो ले रहे हो आप, तो उस केस में आप रेजिस्टेंस को आर जीरो ले सकते हो, तो उस हिसाब से R zero A by L बनता है। और जब रेजिस्टिविटी आप रो ले रहे हो तो उसका इसमें resistance R A by L, यही फॉर्मूला यूज किया अपन ने, R equal to rho L by A, ठीक है। तो आर जीरो हो जाएगा आप कितना, rho zero L by A, यही होगा ना। तो रो जीरो, तो ये ए और एल नीचे आ जाएगा, ऐसा हो गया, फाइन। अब ये दोनों वैल्यूज ना इस इक्वेशन में डाल दो। देखो रो की जगह पे अपन डाल देते हैं कितना, R A by L equals to rho zero की जगह डाल देंगे अपने कितना, R zero A by L into one plus alpha T minus T zero. अब देखो ये एल ए ए एल दोनों कट जाएगा, तो क्या बचेगा खाली R equals to R zero, ये ए ए आमने सामने कट गया, एल एल आमने सामने कट गया, ठीक है। तो R equals to R zero one plus alpha T minus T zero. तो आप इससे रेजिस्टेंस भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो खाली रेजिस्टिविटी के लिए ही ये फॉर्मूला यूज नहीं होगा, ये फॉर्मूला रेजिस्टेंस के लिए भी यूज हो सकता है। तो आपको क्वेश्चन खाली रेजिस्टिविटी के लिए नहीं पूछा जाएगा, हो सकता है आपको रेजिस्टेंस के लिए पूछ लें कि भाई 30 डिग्री सेल्सियस पर इसका रेजिस्टेंस इतना था, बताओ 60 डिग्री सेल्सियस पर रेजिस्टेंस कितना होगा, तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना रहेगा। क्लियर है? ओके, कैसे यूज करोगे भाई, यहाँ इनिशियल रेजिस्टेंस डाल दोगे, अल्फा दिया जाएगा आपको, final temperature initial temperature solve तो कर लोगे यार, ऐसा कैलकुलेशन किया हुआ है आपने पहले, वो एल एल जीरो वाला जो बताया ना मैंने, आपने इलेवंथ में सब चीज़ की हुई है ऑलरेडी। ओके, तो अब मैं आपको बताऊं कि क्यों अल्फा, अ, मेटल्स के केस में पॉजिटिव है और उससे कैसे वेरिएशन आता है। अपन ने देखो एक फॉर्मूला पढ़ा था, अपन ने एक फॉर्मूला पढ़ा था, क्या पढ़ा था, कंडक्टिविटी क्या होता है, N E square tau by M, net by M, या फिर बोलो नीट बाय एम, इसको अपन ऐसे भी कह सकते हैं ना, दो बारी नीट बाय एम। तो यार ध्यान रखो, कंडक्टिविटी मतलब आपको अच्छा चाहिए, कंडक्टेंस चाहिए, ठीक है, किसके प्रति, नीट के प्रति, एंट्रेंस एग्जाम में पता है ना। अरे अब कई मैथ्स वाले सोच रहे हैं हम थोड़ी देते हैं, अरे कोई बात नहीं यार, सारे साइंस वाले एक ही हैं, अपने भाई भाई हैं, सब कम्युनिटी है, ठीक है। तो समझ लो कि नीट से आपका अट्रैक्शन है, ठीक है। तो कंडक्टिविटी, कंडक्ट करते हो आप, तो नीट बाई एम, तो रेजिस्टिविटी इसका उल्टा हो जाता है, रेजिस्टिविटी क्या हो जाता है, M upon N E square tau लिख देता हूँ, चलो NEET by, M by NEET भी लिख सकते हो, लेकिन ई स्क्वायर लिख देते हैं अपन, चलेगा ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। अच्छा, ये क्या बता रहा है आपको कि रेजिस्टिविटी जो है वो इनवर्स प्रोपोर्शन में है किसके, एन के, और रेजिस्टिविटी जो है एंड ऑल्सो रेजिस्टिविटी जो है वो इनवर्स प्रोपोर्शन है रिलैक्सेशन टाइम के। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर एन बढ़ता है, एन बढ़ता है, इसका मतलब आपका रेजिस्टिविटी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ये भी बताता है कि अगर टाउ बढ़ जाता है तो भी रेजिस्टिविटी आपका कम हो जाता है। फाइन, क्या क्या समझ में आ रहा है? रेजिस्टिविटी एन क्या होता है, क्या होता है एन? नंबर डेंसिटी है ना, पर यूनिट वॉल्यूम कितने इलेक्ट्रॉन्स थे या पर यूनिट वॉल्यूम कितने चार्ज कैरियर्स थे, वो होता है एन। और टाउ क्या होता है? एवरेज रिलैक्सेशन टाइम। क्लियर है? तो इन दोनों के इनवर्स प्रोपोर्शन में आ रहा है, मतलब इन दोनों में से कोई भी क्वांटिटी बढ़ी तो रेजिस्टिविटी कम हो जाती है। इतना क्लियर है? हजम हो रही है ये बात? ओके। अब ये चीज समझ में आ गई तो यार इसको थोड़ा ना अपन ऊपर लिख लेते हैं। यहां पर देखो एन बढ़ेगा तो टाउ घटेगा, sorry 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 rho घटेगा, और अगर टाउ बढ़ेगा तो भी रो घटेगा। ओके, अब ना होता क्या है देखो, मेटल्स के केस की बात करता हूं मैं पहले, मेटल्स की। जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो, टेम्परेचर इंक्रीजेस, जब टेम्परेचर आप बढ़ा देते हो तो क्या होता है? आपको पता है कि जो नॉर्मली, अ, इलेक्ट्रॉन्स वगैरह होते हैं, है ना, जब आप उनको हीट दोगे तो वो ज्यादा एनर्जी पा जाएंगे, राइट? ज्यादा एनर्जी पाएंगे तो उनकी जो वेलोसिटी वो बढ़ जाएगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? थर्मल वेलोसिटी बढ़ेगी ना उनकी। क्या होता था, अपन ने पढ़ा था ना कि भाई एक तो उनकी थर्मल वेलोसिटी होती है और उसके ऊपर एक्सेलरेशन बन जाता है किसके वजह से, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, तो करंट बढ़ जाता है, याद है? अच्छा, पर नॉर्मली एक नॉर्मल, अ, कंडक्टर ले लो खाली ऐसे ही, तो उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो पहले कुछ तेजी से मूव कर रहे थे, लेकिन आपने हीट दिया, हीट करके इसका टेम्परेचर बढ़ा दिया, यानी कि आपने हीट दिया, वो हीट गया कहाँ, उन्हीं को तो मिला, तो उनके पास एनर्जी ज़्यादा आई, ज़्यादा एनर्जी आई मतलब वो ज़्यादा स्पीड से मूव करने लगे, ठीक है, और जोश में आ गए। तो बहुत ज़्यादा स्पीड से मूव करेंगे, तो ज़्यादा स्पीड से मूव करने से क्या होगा पता है कि मान लो यहाँ एक आयन था और यहाँ एक आयन था, ठीक है, तो पहले एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आकर टकराता था तो उसको कुछ टाइम लगता था, सपोज टी वन, लेकिन अब इसके पास ज़्यादा एनर्जी है तो वो ज़्यादा स्पीड से आ रहा है, तो इस बार जो टाइम लग रहा है टी टू, तो बताओ टी टू ज़्यादा होगा टी वन ज़्यादा होगा? इस बार ज़्यादा स्पीड से आया है ना तो टाइम कम लगा होगा, यानी कि टी टू कम होगा टी वन ज़्यादा होगा। यानी क्या हो रहा है समझ में आ रहा है कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो टकराने का टाइम था वो कम हो गया, ठीक है, जल्दी जल्दी टकरा रहे हैं आप सब, समझ में आ रहा है? टेम्परेचर बढ़ गया, ज़्यादा एनर्जी आ गई, ज़्यादा एनर्जी आ गई मतलब ज़्यादा स्पीड मूव करेंगे, ज़्यादा स्पीड से मूव करेंगे मतलब जल्दी जल्दी टकराएंगे, तो जल्दी जल्दी टकराएंगे तो मैंने क्या बताया था, एक कोलिजन के बाद दूसरा कोलिजन करता है, इस बीच में जो टाइम बीतता है इसको हम रिलैक्सेशन टाइम कहते हैं। क्या कहते हैं? रिलैक्सेशन टाइम कहते हैं, है ना। तो स्पीड अगर बढ़ गई, देखो सिंपल लिखो, टेम्परेचर बढ़ा, इसका मतलब वेलोसिटी बढ़ी, इसका मतलब कि रिलैक्सेशन टाइम जो है, रिलैक्सेशन टाइम है वो कम हो गया। फाइन। तो रिलैक्सेशन टाइम कम होने का मतलब एवरेज रिलैक्सेशन टाइम भी तो कम होगा यार। एवरेज कैसे मिलता है? हर क्वांटिटी बढ़ी है तो एवरेज बढ़ जाएगा, और हर क्वांटिटी कम होगी तो एवरेज कम हो जाएगा। तो हर इलेक्ट्रॉन का रिलैक्सेशन टाइम कम हो गया, तो जो एवरेज रिलैक्सेशन टाइम है, इन सब का जो एवरेज आता है यानी कि टाउ, वो भी तो कम हो जाएगा। तो एवरेज रिलैक्सेशन टाइम भी कम हो जाएगा, यानी कि आपका टाउ कम हो जाएगा। तो टाउ कम हुआ, टाउ कहां कम हो रहा है? ये रहा। टाउ बढ़ता है तो रेजिस्टिविटी कम होती है ना, टाउ बढ़ता है तो रेजिस्टिविटी कम होती है, यहाँ टाउ क्या हो गया? कम हो गया। ठीक है, तो टाउ हुआ कम तो कोई नहीं गम, इससे होगा क्या? रेजिस्टिविटी जाएगी आपकी बढ़। तो टेम्परेचर जैसे ही आप बढ़ाते हो तो टाउ क्या होता है? कम हो जाता है, और टाउ कम होने की वजह से आपकी रेजिस्टिविटी बढ़ जाती है। ठीक है, तो सिंपल टर्म से वापस से लिख दूं कि भाई टेम्परेचर बढ़ा, इसका मतलब टाउ जो है कम हो गया, इसका मतलब रेजिस्टिविटी जो है बढ़ गई। इसका मतलब आप ये भी कह सकते हो कि रेजिस्टेंस बढ़ गया, क्योंकि रेजिस्टिविटी बढ़ गई तो रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगा। समझ में आया? तो टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी यानी कि रजिस्टर भी, रेजिस्टेंस भी, सॉरी रेजिस्टिविटी भी और रेजिस्टेंस भी दोनों बढ़ जाता है। क्लियर है? किसके केस में? मेटल्स या फिर अपन जिसको कहते हैं क्या, कंडक्टर्स। ठीक है, कंडक्टर्स में ऐसा होता है। फाइन, गई बात भेजे में पक्का। चलो अब चलते हैं अपन इंसुलेटर्स वगैरह की बात करते हैं। इंसुलेटर्स में क्या होता है देखो, या सेमीकंडक्टर्स, दोनों के लिए सेम ही तरीके से डिस्कस हो जाएगा, एक ही चीज डिस्कस करनी है, दोनों में सेम ही चीज होता है। किसकी बात कर रहे हैं अपन अब? इंसुलेटर्स की, और साथ ही साथ एंड, देखो और नहीं लिख रहा हूं, हाँ, और मतलब वो जाता है कि दोनों में से कोई, ठीक है, पर दोनों की बात कर रहे हैं, इंसुलेटर्स एंड सेमीकंडक्टर्स, दोनों में क्या होता है देखो, आपको पता है, इतना तो पता है कि अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया, टेम्परेचर बढ़ा दिया, ठीक है, तो इसका मतलब ये होता है कि एवरेज रिलैक्सेशन टाइम जो है वो कम हो जाएगा, ये तो फिक्स है। फाइन, एवरेज रिलैक्सेशन टाइम कम होता है, अभी अपन ने डिस्कस किया थोड़ा देर पहले। भाई इनमें भी तो होगा, अब बोलोगे इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो होते नहीं है, अरे भाई कुछ तो होंगे, छोटे मोटे थोड़े बहुत तो होंगे, तो जो टकरा सकते हैं, ठीक है, होगा डेफिनेटली रिलैक्सेशन टाइम उनका कम हो जाएगा, टेम्परेचर बढ़ गया, रिलैक्सेशन टाइम कम हो गया। अच्छा, तो इसके हिसाब से इसकी भी रेजिस्टिविटी बढ़नी चाहिए, बढ़नी चाहिए ना, लेकिन नहीं बढ़ती है। क्यों नहीं बढ़ती है? इस हिसाब से तो बढ़ती है, लेकिन when temperature increases, when temperature increases, more number of, more number of charge carriers are generated.
क्या होता है सेमीकंडक्टर्स और, अ, इंसुलेटर्स में, वहाँ पर जो चार्ज कैरियर्स हैं, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स वगैरह जो है, समझ लो कि वो स्ट्रांगली बॉन्डेड होते हैं एटम से। मेटल्स में क्या होता है कि वहाँ पर जो लास्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन, देखो अंदर के इलेक्ट्रॉन्स तो स्ट्रांगली बॉन्डेड होते हैं एटम से, लेकिन जो बाहर वाले इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, बाहर वाले जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वहाँ पर एटम का अट्रैक्शन कम होता है, तो वो रूम टेम्परेचर पर फ्री हो जाते हैं, आसानी से निकल जाते हैं। तो वो रेडीली अवेलेबल होते हैं, पहले से ही, अ, रेडीमेड अवेलेबल होते हैं कि भाई ये करंट, करंट फ्लो करवा देंगे, ठीक है, और वो रैंडम मोशन कर रहे होते हैं। लेकिन मैट, अ, सॉरी, इंसुलेटर्स और सेमीकंडक्टर्स में क्या होता है कि ये जो लास्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स हैं ये भी टाइटली बाउंडेड होते हैं, ठीक है, ये बहुत स्ट्रांगली बाउंडेड होते हैं जो कि रूम टेम्परेचर पर फ्रीली निकल नहीं पाते, ठीक है। तो क्या करोगे, अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया, टेम्परेचर बढ़ा दिया मतलब आपने उनको एनर्जी ज्यादा दे दी, तो अब वो उससे तोड़ के बाहर जा सकते हैं। या अपन ऐसा कहते हैं कि इनके जो बॉन्ड्स होते हैं ना, वो बॉन्ड्स टूटते हैं, ठीक है। आप इसके बारे में और डिटेल में समझोगे सेमीकंडक्टर चैप्टर में, सेमीकंडक्टर्स पे वहाँ पर सब कुछ डिस्कस होने वाला है कि क्यों बॉन्ड्स वगैरह टूट जाते हैं। देखो टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सिंपल अभी इतना समझ लो यार कि, अ, फॉर एग्जाम्पल तुमने किसी एक चीज़ को कंट्रोल कर रखा है, किसी आदमी को, ठीक है, तुम्हारे कंट्रोल में है, ठीक है, जैसे तुम अपनी कंपनी चला रहे हो, तुम्हारे अंडर में काम कर रहा है, तुम उसके बॉस हो, तो तुमसे डरता है, तुम जो बोलते हो वो करता है, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, उसने कुछ अच्छे परफॉर्मेंस किए, उसको बाहर से सपोर्ट वपोर्ट मिला, वो तुम्हारे बराबर की पोजीशन में आ गया या तुमसे ऊपर की पोजीशन में चला गया, तो क्या वो तुम्हारे कंट्रोल में रहेगा? नहीं ना, उसको एनर्जी मिल गई, तुम्हारे कंट्रोल के बाहर हो गया, भाग जाएगा, अलग हो जाएगा, अरे चल निकल, तू आया बड़ा ऑर्डर देगा मेरे को, ठीक है, कल से झाड़ू लेके आना ऑफिस में, ठीक है। तो उस तरह का है भाई कि अगर देखो ये इलेक्ट्रॉन्स है नॉर्मली, पहले ये फ्री नहीं थे, लेकिन जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो ये वहाँ पे फ्री चार्ज कैरियर्स बनने लगते हैं, ठीक है, बॉन्ड्स वगैरह टूट जाते हैं, जिसकी वजह से कुछ इलेक्ट्रॉन्स वगैरह या और चार्ज कैरियर्स जैसे कि होल्स वगैरह भी कहते हैं हम, पर अभी मैं उस पर डिटेल में नहीं जाना चाहता, फिलहाल इतना समझ लो कि चार्ज कैरियर्स जो है वहाँ जनरेट हो जाते हैं, ठीक है। और ये जो चार्ज कैरियर्स जनरेट होते हैं ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में जनरेट होते हैं, ठीक है। तो देख रहे हो आप कि ज़्यादा चार्ज कैरियर्स जनरेट हो रहे हैं, मतलब आपका एन जो है वो बढ़ जा रहा है, ठीक है। और एन बढ़ने का मतलब क्या हुआ, एन बढ़ने का मतलब क्या हुआ, रजिस्टिविटी क्या हो गई, कम हो गई। समझ में आया? अब देख रहे हो कि टेम्परेचर बढ़ने से, टेम्परेचर बढ़ने से टाउ तो कम हुआ, इस हिसाब से रेजिस्टिविटी कम होनी चाहिए, सॉरी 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 सॉरी, इस हिसाब से रेजिस्टिविटी बढ़नी चाहिए, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ा, टाउ कम हुआ, इस हिसाब से रेजिस्टिविटी बढ़नी चाहिए, राइट। यहां क्या बता रहा है, एन बढ़ा यानी कि रेजिस्टिविटी कम होनी चाहिए। अरे यार अब कौन सा माने, इधर रेजिस्टिविटी बढ़ भी रही है, इधर रेजिस्टिविटी कम भी हो रही है। हाँ बात सही है, लेकिन जो रेजिस्टिविटी पर इंपैक्ट है, इंपैक्ट भी लिख लो, रेजिस्टिविटी पर impact due to tau is very less compared to Impact due to N, मतलब देखो टाउ तो ठीक है भाई, देखो पहले तो बहुत कम ही तो चार्ज कैरियर्स अवेलेबल थे, तो उनका अगर रिलैक्सेशन टाइम अगर कम हो जाता है, उससे रजिस्टिविटी थोड़ी सी बढ़ जाती है तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ज्यादा टेम्परेचर बढ़ाने से हुआ क्या कि आपके इतने सारे इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो गए, इतने सारे कैरियर्स वहां पर मिल गए, इतने ज्यादा कैरियर्स मिल रहे हैं कि वो अब सब फ्लो कर सकते हैं वहां पर, जिसकी वजह से रजिस्टिविटी क्या हो रही है, कम हो रही है। तो जो एन का असर है ना, एन का वो बहुत ज्यादा है, और जो रिलैक्सेशन टाइम का असर है वो ना के बराबर हो रहा है, बहुत कम हो रहा है। इसीलिए हम क्या कहते हैं कि अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाया तो इन सब की रजिस्टिविटी कम हो जाती है। ठीक है, तो देयरफॉर फाइनली लिख देते हैं अपन यहाँ पर, अ, साइड में, ये लिख लिया होगा आपने, मेरी ऐसी एक्सपेक्टेशन है। सो ओवरऑल हम ये कहते हैं क्या कि अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाया, इस this implies कि आपकी रजिस्टिविटी जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है, टेम्परेचर बढ़ाने से रिलैक्सेशन टाइम तो कम हो रहा है आपका, एवरेज रिलैक्सेशन टाइम तो कम हो रहा है, उस हिसाब से रेजिस्टिविटी बढ़नी चाहिए, लेकिन उसका असर बहुत कम है। टेम्परेचर बढ़ने से एक और चीज हो गई वहां पर, जो एन है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया, और एन बढ़ने का मतलब रेजिस्टिविटी काफी कम होती है। तो जो बढ़ने वाला असर था रेजिस्टिविटी का वो कम हुआ, और कम होने का जो असर था वो बहुत ज्यादा था। ठीक है, तो बहुत ज्यादा कम हुआ यानी रेजिस्टिविटी कम हुई, ओवरऑल इफेक्ट में रेजिस्टिविटी कम मिलेगी आपको। क्लियर है? पक्का? सच्ची? जिसको नहीं समझ में आया भाई समझ लो कि रिलैक्सेशन टाइम की वजह से अगर 2 ओम मीटर बढ़ा अगर रेजिस्टिविटी, ठीक है, तो एन बढ़ने की वजह से, ठीक है, 8 ओम मीटर कम हो गया। तो इसको प्लस में लो, इसको माइनस में लो, तो कितना आएगा, माइनस सिक्स, यानी ओवरऑल इफेक्ट क्या आया, कम वाला ही आया, है ना। बढ़ने वाले को प्लस ले रहे हो, घटने वाले को कम माइनस ले रहे हो, तो ओवरऑल इफेक्ट में माइनस ही आ रहा है ना आपका, समझ में आ रहा है। तो वैसा हो सकता है कि ओवरऑल रेजिस्टिविटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब समझे? ठीक है, तो यही समझो कि अगर रेजिस्टिविटी बढ़ी, जब टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी बढ़ती है, टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी बढ़ती है, मींस कि अल्फा पॉजिटिव है। ठीक है, अल्फा क्या है, पॉजिटिव है। और अगर टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी कम होती है, मींस कि अल्फा जो है आपका वो नेगेटिव है। लिख लोगे, अल्फा नेगेटिव है, देख लो, समझ लो खुद ही। अब चलो इसको मिटा देता हूं मैं। तो देखो अल्फा पॉजिटिव नेगेटिव मेटल्स या नॉन मेटल्स के लिए क्यों है वो तो बहुत से लोगों को समझ में आ गया होगा, और जिनको नहीं समझ में आया उनके लिए फिर से एक और तरीके से समझा दूं कि देखो अल्फा वैसे होता क्या है, चेंज पर डिग्री सेल्सियस या डिग्री केल्विन, ठीक है, मैं डिग्री सेल्सियस के हिसाब से लिखता हूं, change per degree Celsius increase, ठीक है, यहाँ जब हम टेम्परेचर चेंज की बात कर रहे हैं मतलब हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो आपने एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाया तो जितना चेंज आया रजिस्टिविटी में वो कहलाता है अल्फा। क्लियर है? क्या चेंज पर, क्या चेंज वो भी लिख दो, change in rho per degree Celsius increase in temperature in T, capital T, ठीक है। तो टेम्परेचर में पर डिग्री सेल्सियस इंक्रीज कर रहे हो, एक डिग्री सेल्सियस का इंक्रीज कर रहे हो, तो जो चेंज आ रहा है रजिस्टिविटी में वही आपका अल्फा कहलाता है। क्लियर है? पक्का? फाइन। अच्छा, अब अगर अल्फा नेगेटिव हुआ, अल्फा अगर आपका नेगेटिव हुआ, ठीक है, इसका मतलब क्या होगा कि आपका जो चेंज आ रहा है इन रजिस्टिविटी, चेंज इन, मैं इसको डेल्टा रो भी लिख देता तो चलता, लेकिन नहीं लिखा, ये भी कैसा होगा आपका, नेगेटिव होगा। भाई ये जो चेंज है वही तो अल्फा है, तो ये नेगेटिव है तो अल्फा भी नेगेटिव हुआ ना, यानी अल्फा नेगेटिव तो ये नेगेटिव, और नेगेटिव आने का मतलब रेजिस्टिविटी में चेंज जो आया नेगेटिव आया, मतलब रेजिस्टिविटी क्या हो गई, कम हो गई। रेजिस्टिविटी क्या हो गई, कम हो गई। समझ में आया? पक्का? चेंज नेगेटिव आने का मतलब कि फाइनल वैल्यू कम आई है, यानी कि इनिशियल से जो नई रेजिस्टिविटी मिल रही है वो कम मिल रही है, रेजिस्टिविटी कम मिलती है जब आपने अल्फा नेगेटिव लिया तो नई रेजिस्टिविटी कम हो गई, है ना। Therefore new resistivity is less, ठीक है, देन ओरिजिनल, देन अर्लियर, ठीक है, पहले वाले से कम हुई न्यू वैल्यू, ठीक है। और कब होता है टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टिविटी कम कब होती है, किसमें कम होती है, इंसुलेटर्स में और सेमीकंडक्टर्स में। तो इंसुलेटर और सेमीकंडक्टर्स का अल्फा नेगेटिव होता है, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स में ऐसा होता है। क्लियर है? और वही बात अपन कंडक्टर्स के लिए कहें तो पर डिग्री सेंटीग्रेड इंक्रीज, टेम्परेचर में एक डिग्री सेल्सियस का इंक्रीज किया आपने तो रेजिस्टिविटी में जो चेंज आएगा वो आपका कहलाता है अल्फा। अच्छा, तो रेजिस्टिविटी में चेंज कैसा आता है मेटल्स में? टेम्परेचर बढ़ता है तो नई रेजिस्टिविटी बढ़ जाती है, है ना, फाइनल रेजिस्टिविटी बढ़ती है, और जो चेंज आ रहा है मतलब पॉजिटिव आ रहा है, फाइनल वैल्यू बढ़ी है मतलब चेंज क्या है, पॉजिटिव है, तो चेंज पॉजिटिव मतलब कि वही तो अल्फा होता है आपका, तो अल्फा पॉजिटिव है, तो मेटल्स के लिए अल्फा पॉजिटिव होता है, सिंपल है। तो बस फिलहाल के लिए आज के लिए इतना ही। नए वीडियो में नए टॉपिक्स के साथ मिलेंगे बहुत जल्द, और हाँ अगले वीडियो में इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स वगैरह डिस्कस करेंगे अपन, colour code of carbon resistors पे डिस्कशन करेंगे, तो उसके लिए थोड़ा सा करो वेट, मिलते हैं अगले वीडियो में। Tata bye bye see you. और हाँ मैं जाके, मेरे को तो पता है, तुम जाके पता करो कि रसोड़े में कौन था। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद।